नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 30 june 2021 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी बुधदेव को नमन कर चलिए राशिफल का ये कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज बुधवार है, आषाढ़ मास कृष्ण पक्ष की आज षष्ठी तिथि है, जो दोपहर में एक बजकर के अट्ठारह मिनट तक है और इसके पश्चात सप्तमी तिथि है। पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र है, आयुष्मान योग वणिज करण है। बात हुई panchang की। चंद्रमा आज कुंभ राशि में रात्रि में सात बजकर के तैंतालीस मिनट तक और इसके पश्चात मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे और राहुकाल का समय दोपहर बारह बजे से दोपहर एक बजकर के तीस मिनट तक का होगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य राहुकाल में प्रारंभ नहीं करना चाहिए। जन्म कुंडली में दो ऐसे ग्रह जिनके शुभ और बलवान होने पर जातक कम पढ़ा लिखा क्यों न हो, वो इतना व्यवहारिक होता है कि पढ़े लिखों से कहीं ज्यादा सफल हो जाता है। कौन से हैं वो ग्रह, आज इसकी चर्चा हम दिव्य महाप्रयोग में करेंगे। तो दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। राहु और बुध युति बनाकर वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं सूर्य मिथुन राशि में। शुक्र और मंगल युति बनाकर कर्क राशि में संचरण कर रहे हैं। केतु का संचरण वृश्चिक राशि में जारी है। शनिदेव मकर राशि में वक्र अवस्था में संचरण कर रहे हैं और देवगुरु बृहस्पति चंद्रमा के साथ युति बनाए हुए वक्र अवस्था में कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं, गज केसरी योग का निर्माण किए हुए। तो ये चंद्रमा जो कि आज गुरु के नक्षत्र में है, गुरु के साथ युति बनाए हुए गज केसरी योग का निर्माण किए हुए आपको किस प्रकार से प्रभावित करने वाले हैं। आज बुधवार और चंद्रमा गुरु के नक्षत्र में, सौम्य दिन गुरु के नक्षत्र में चंद्रमा, निसंदेह उन सभी कार्यों को किया जा सकता है जिन कार्यों में सामंजस्य या प्रेम से बातचीत करके जो काम करने हैं, जिसमें न तो सामने वाले पर दबाव डालना है, न कठोर वाणी, कठोर भाषा का प्रयोग जहां करना है, जहां सब कुछ सौम्यता और मधुरता से हो सके, ऐसे सभी कार्यों को आज किया जा सकेगा। किन राशियों को आज विशेष सावधान रहना चाहिए, किनको विशेष लाभ होगा, क्या उपाय करना चाहिए, इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। प्रिय दर्शकों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, मंगलवार रात्रि आठ बजकर के दस मिनट पर, यानी आज रात्रि में आठ बजकर के दस मिनट पर मैं लाइव रहूंगा इसी चैनल पर आपकी जन्म कुंडली का अध्ययन करने के लिए। यदि आप भी अपनी जन्म कुंडली का अध्ययन मुझसे कराना चाहते हैं, कोई एक ऐसा प्रश्न जिसका जवाब आपको शीघ्र ही चाहिए, तो ये कार्यक्रम पूरी तरह से निःशुल्क होता है। बस शुल्क यही है कि आप प्रयास करें। तो रात्रि आठ बजकर के दस मिनट पर अवश्य ही उपस्थित रहिएगा। प्रिय दर्शकों, आपने कई बार ऐसे लोगों को देखा होगा, ऐसे डॉक्टरों को। डॉक्टरों में ये उदाहरण पहले खूब देखने को गांव इत्यादि में मिल जाता था कि शहर से पढ़े बड़े डॉक्टर जिनका नाम होना चाहिए था या जिन्होंने बहुत बड़ी पढ़ाई की थी, उनसे ज्यादा एक सामान्य सा, जिसे आप नीम हकीम कह सकते हैं, जिसे सामान्य शब्दों में आप झोला छाप डॉक्टर कह सकते हैं, या ये कह सकते हैं कि कहीं किसी के यहां रह करके आज का वो वर्तमान डॉक्टर सामान्य कहीं कंपाउंडर का काम किया हो, लेकिन भीड़ देखकर पता चलती है कि अच्छे अच्छे डॉक्टर सोचते हैं इसका इतना कैसे चलता है। वैसे ही कई बार सामान्य दुकानों में भी ऐसा देखने को मिल जाता है। मेरे नज़रों के सामने कई ऐसे दुकान हैं जहां लोग भीड़ लगाए बैठे हैं और बगल में, ठीक बगल में उससे कहीं ज़्यादा चमक दमक के साथ दूसरी दुकान जहां बेहतर सामान है, ये भी मैं बता दूं, लेकिन वहां कोई नहीं, ग्राहक ही नहीं है। जीवन के हर क्षेत्र में, मैंने तो ये केवल व्यापार का उदाहरण दे दिया, व्यवहारिकता हर जगह लागू होती है।
कोई ऐसा काम जो बहुत दिनों से रुका पड़ा था, आप बार बार दौड़ रहे थे, नहीं हो रहा था, एक ऐसा व्यक्ति गया, दो मिनट बातचीत किया और काम हो गया। ये कैसे हुआ? ये जन्म कुंडली के दो ग्रहों के कारण होता है। सबसे पहले जरूरी है कि आप कितने व्यवहारिक हैं। एक व्यवहारिक होना और एक व्यवहारिक होने की नकल करना में भेद है। अगर आप व्यवहारिक होने का नकल कर रहे हैं तो कुछ ही समय के पश्चात ये नकल पकड़ी जाएगी, लेकिन अगर आप सचमुच व्यवहारिक हैं तो वो आपके रग रग में है और सामने वाला चाहे कितना भी क्रुद्ध अवस्था में क्यों न हो, सामने वाला कितना भी गुस्से में क्यों न हो, आप अपनी मीठी बातों से उसे सामान्य कर ही लेंगे। अगर जन्म कुंडली में चंद्रमा पीड़ित न हो और अच्छी स्थिति में बैठा हो, अंश बल के साथ बली अवस्था में बैठा हो, तो इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि ऐसा जातक चाहे कम पढ़ा लिखा ही क्यों न हो, अपनी व्यवहारिकता से सामने वाले का दिल जीत लेता है। और अगर वहीं जन्म कुंडली में उसके शुक्र भी बली हों तो कहना ही नहीं, कम पढ़े लिखों, ज्यादा पढ़े लिखों से भी वो कहीं ज्यादा धन अर्जित करेगा, जीवन में सब कुछ हासिल करेगा। अब इसका ये मतलब नहीं कम पढ़े लिखे का अर्थ एक उदाहरण है, हो सकता है वो व्यक्ति बहुत पढ़ा लिखा हो, तब तो कहना ही नहीं, ये सोने पर सुहागा है, क्योंकि विद्या ददाति विनयम। तो जन्म कुंडली में शुक्र और चंद्रमा ये दोनों ग्रह अगर अच्छी स्थिति में हो, पीड़ित न हो, और आज के इस परिवेश में देखें तो ज्यादातर लोगों के चंद्रमा आपको पीड़ित ही दिखाई पड़ेंगे। चंद्रमा ज्यादातर लोगों के पीड़ित, और आज के इस परिवेश में देखें तो व्यवहारिकता हम सभी भूल गए हैं। किसी एक व्यक्ति विशेष की बात नहीं की जाएगी, हम सभी व्यवहारिकता को भूल गए हैं। अर्थ की इस दुनिया में हम सभी अपने आप में इतना ज्यादा खोए हुए हैं, इतना ज्यादा लगे हुए हैं कि हमें वो व्यवहार ही नहीं आता, और व्यवहार आता भी है तो वो केवल नकली व्यवहार है। खैर, जिनकी जन्म कुंडली में ये ग्रह बली हैं उन्होंने इस चीज को देखा होगा कि वो बातों से ही किसी का दिल जीत लेते हैं। चंद्रमा और शुक्र। शुक्र व्यक्ति के स्वभाव में, व्यक्ति के चेहरे में, व्यक्ति के व्यक्तित्व में स्त्रियोचित कोमलता ले आ देते हैं और चंद्रमा व्यवहारिक बना देते हैं। और अब इन दोनों चीजों को आपस में अगर आप जोड़ दें तो इसमें कहीं कोई संशय नहीं कि ऐसा व्यक्ति उच्च कोटि का व्यापारी बन जाएगा। चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज लाभ भाव में है, गुरु की राशि में, माफ करिएगा गुरु के साथ गुरु के नक्षत्र में गज केसरी योग का निर्माण किए हुए सौम्य दिन बुधवार का दिन। निसंदेह आज का यह दिन आपके लिए हर लिहाज से, हर प्रकार से अच्छा रहने वाला है।
केवल नौकरी पेशा लोगों के लिए नहीं, केवल व्यापारियों के लिए नहीं, सभी के लिए। प्रायः ये लोग पूछा करते हैं स्त्रियों के लिए अलग राशिफल होता है, बिल्कुल यही राशिफल है, बस आप मेष राशि की हों। आज का काम कल पर मत टालिए। ग्रह नक्षत्र की ये जो स्थितियां हैं आपके पक्ष में हैं, सो अपने लक्ष्य के प्रति एकाग्र होकर के आगे बढ़ते चले जाइए। दिन बहुत बढ़िया है। जरूरत पड़ने पर आपको मदद भी मिलेगी। किसी नए व्यक्ति से मुलाकात करने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। किसी तरह की कोई मीटिंग इत्यादि करनी है, कोई डील है, आज का दिन आपके लिए बेहद फायदेमंद सिद्ध होने वाला है। परिवार के सदस्यों के साथ अच्छा समय बीतेगा, उनका सहयोग मिलेगा। यूं समझ लीजिए कि परिवार की मदद, परिवार की मदद से आपकी कोई बड़ी समस्या आज सुलझ, सुलझ सकती है। व्यापार में कहीं भी विवाद की स्थिति है तो उसे बातों ही बातों में आप सुलझा सकते हैं। आज, आज के दिन का फायदा लीजिए। मेहनत के अनुसार निसंदेह आपके किए गए कार्यों का श्रेष्ठ परिणाम मिलने वाला है। वैसे तो मेष राशि के जातकों के लिए मैं ये नहीं कहूंगा कि लोग इनका फायदा उठा सकते हैं, लेकिन बहुत अधिक उदारता दिखाने की भी आवश्यकता नहीं, नहीं तो हो सकता है कुछ लोग गलत फायदा उठा लें। प्रेम संबंध में अगर तनाव की स्थिति है तो उसे आप सुलझाइए। दाम्पत्य जीवन सुखद, जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान करिए और विद्यार्थियों के लिए समय बेहद खास है, बहुत अच्छा है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखा जाए तो स्वास्थ्य बढ़िया रहने वाला है आज आपका। स्वास्थ्य में कहीं कोई परेशानी नहीं है। लकी अंक आपके लिए आज एक है और लकी कलर आपके लिए आज पीला। आज गायत्री मंत्र का 21 बार जप कर लीजिएगा, आपके लिए सब कुछ बहुत बढ़िया है, दिन बहुत बढ़िया है। वृषभ के लिए अगर देखा जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आज दसम में, गुरु के नक्षत्र में गज केसरी योग का निर्माण किए हुए कार्यक्षेत्र में थोड़ी परेशानी जरूर आएगी, लेकिन आप अपने मेहनत, अपने प्रयत्न और अपने सकारात्मक विचारधारा से हर तरह की परेशानी को पार करके आगे बढ़ेंगे। सम्मान, प्रतिष्ठा, यूं समझ लीजिए कि आपकी हैसियत बढ़ने वाली है, हर दिशा में आपका सम्मान बढ़ेगा। कार्यस्थल पर भी आप पूरी तरह से आज सक्रिय नजर आएंगे। बस इतना ख्याल रखिएगा कि जो भी कार्य आज पूरे करने हैं उन्हें आज ही पूरा कर लेने की कोशिश करिए। जो भी मौका आपके सम्मुख आया है उस मौके को स्वीकार करिए और आगे बढ़िए। आपकी योजनाओं को समर्थन मिलेगा। यूं समझ लीजिए कि ऐसा दिन जो आपके लिए आपके पक्ष में है। व्यापार से संबंधित कोई प्रस्ताव आपके सम्मुख आया हुआ है, उस पर आप विचार कर रहे हैं तो आज विचार करिए, बल्कि कदम उठाइए, सफलता मिलने वाली है। संभावना केवल सफलता की है। जहां धन लाभ के योग बन रहे हैं, वहीं किसी ऐसे सफल व्यक्ति से आपकी मुलाकात होने वाली है जिससे पूरी तरह से आप मोटिवेट होंगे और एक बार जहां आप मोटिवेट हो गए तो निसंदेह आप आगे बढ़ेंगे। मकान, भूमि, प्लॉट से संबंधित कोई कार्य था जिसमें परेशानी आ रही थी, यूं समझ लीजिए अपनी बुद्धिमत्ता, अपनी बातचीत अपने व्यवहार कुशलता से आप उस समस्या को दूर करेंगे। बस आक्रामक मत होइए किसी भी मामले में, सावधानी के साथ काम करते चले जाइए। हर कार्य आपको आज आसानी से आपका होने वाला है। जीवन साथी से अनबन न हो, इस बात का विशेष रूप से ख्याल रखिए। जीवन साथी के जिम्मेवारियों को जरा समझते रहिए और आगे बढ़िए। विद्यार्थियों के लिए अगर देखा जाए तो जरूर थोड़ा परेशानी देने वाला है दिन। आज आपका मन भटकेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो मां की सेहत का जरा ख्याल रखिएगा। और आज ओम गंगणपतये नमः इस मंत्र का 21 बार प्रातःकाल ही जप कर लीजिएगा तो सब कुछ अच्छा हो जाएगा। निवेश आप कर सकते हैं। लकी अंक आपके लिए आज 3 है और लकी कलर आपके लिए आज क्रीम। मिथुन की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आज भाग्यभाव में, गुरु के नक्षत्र में चंद्रमा गज केसरी योग का निर्माण, नई शुरुआत और यूं समझ लीजिए परेशानियां खत्म हो जाएंगी। रुके हुए कार्य बनते दिखाई पड़ रहे हैं और पुरानी योजना का भरपूर लाभ मिलता दिखाई पड़ रहा है। किसी तरह की परेशानी से जूझ रहे थे, तनाव से जूझ रहे थे तो तनाव मुक्त रहने का प्रयत्न करिए। जो आसपास के लोग हैं वो कहीं ना कहीं आज आपको पूरी तरह से सहयोग देंगे। आपका सब हर काम समय पर पूरा होगा। सरकारी नौकरी से जुड़े हुए हैं तो दिन बढ़िया है, क्योंकि कार्यस्थल पर अधिकारियों का पूरा पूरा सहयोग मिलने वाला है। और व्यापारी हैं तो आने वाले दिनों में व्यापार में क्या नया करना है इसकी तैयारी करिए। हो सकता है व्यापार से संबंधित कोई बड़ा ऑफर आज आपको मिल जाए। किसी भी तरह की मीटिंग डील के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। सोचे हुए काम वक्त पर होते दिखाई पड़ रहे हैं। और एक और बात आपको बता दूं कि आप वही काम आज करिए जो आपके लिए कठिन लगता हो। हर वो काम जो आपको कहीं ना कहीं लगता हो कि ये काम मैं कैसे कर सकता हूं, उस काम को आज करिए। हाँ, चूंकि गुरु के नक्षत्र में चंद्रमा, सो बेवजह किसी प्रकार का झंझट मत पालिएगा। जो कार्य आसानी से हो सके उन कार्य को करते हुए आज के दिन को श्रेष्ठ बनाइए। पार्टनरशिप में अगर कोई रुकावट आ रही थी तो उसे बातचीत करके आप दूर कर सकते हैं। जोश में आकर के होश नहीं गंवाना है और अपने काम की पहले योजना बनाइए। जो भी कार्य आपको करना है उसको योजनाबद्ध ढंग से बना करके आगे बढ़िए। साझेदारी में जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें सावधान करना चाहता हूं। आज साझेदारी में व्यापार में परेशानी दिखाई पड़ रही है, वहां पर थोड़ी तकलीफ होगी। जीवन साथी से भी अनबन की संभावना है। और विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो अच्छा रहने वाला है दिन, पढ़ाई में मन लगेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो मसालेदार भोजन से आज आपको बचना है और बाहर का भोजन तो बिल्कुल ही नहीं करना। वाहन चलाते समय सावधानी बरतिएगा क्योंकि चोट चपेट की घटना घटित हो सकती है, सावधान रहिए। लकी अंक आपके लिए 9, लकी कलर आपके लिए आज कत्थई है। निवेश आप करें और आज आपको कहीं किसी जरूरतमंद की मदद करनी चाहिए धन से, या अगर उसको जरूरत खाने पीने की है तो अन्न से, जैसे भी हो मदद करिएगा। कर्क की बात कर ली जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से अष्टम में, कल की अपेक्षा आज का दिन बढ़िया है।
कहीं कोई बातचीत करनी है, कोई बैंक अकाउंट इत्यादि खोलना है, कहीं म्यूचुअल फंड इत्यादि में निवेश करना है तो विचार करके आज कर सकते हैं। विशेषकर बैंक के थ्रू निवेश करने के लिए दिन बढ़िया है। पुराने किए गए कार्यों का आज आपको फायदा मिलने वाला है। आज किया हुआ कार्य भी अच्छे से आगे बढ़ने वाला है, आपको फायदा मिलेगा। यूं समझ लीजिए जीवन में कई तरह के सकारात्मक बदलाव होते दिखाई पड़ रहे हैं। जो भी कार्य आप अपने लिए खास समझते हैं कि ये कार्य मेरे लिए बहुत खास है, उस कार्य को आज दिन में ही आप निपटाने का प्रयत्न करिए। कोई महत्वपूर्ण सूचना आज आपको मिलने वाली है, एक ऐसी सूचना जिससे मैं कह सकता हूं कि मिलने भर मात्र से आपकी मुश्किलें कम हो जाएंगी। व्यापारियों के लिए भी बहुत बढ़िया रहने वाला है दिन। व्यापारिक क्षेत्र में कोई नई पहल करनी है, करिए। धन लाभ के जो भी रास्ते आपको दिखाई पड़ते हैं उन रास्तों पर चलिए और धन अर्जित करिए। जीवन साथी का आपको पूरा पूरा सहयोग मिलेगा। तो वहीं कोई नया इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदने का मन बना रहे हैं, खरीद सकते हैं। खान पान पर अपने ध्यान रखना होगा क्योंकि खान पान की वजह से आपको परेशानी हो सकती है। वाणी पर तो वैसे आप नियंत्रण रखेंगे ही, वाणी से समझ लीजिए कि कोई उलझा हुआ कार्य भी आप पूरा कर सकते हैं। जहां जरूरत ना हो वहां शांत रहने की कोशिश करिए। प्रेम संबंध के मामले में दिन बढ़िया, विद्यार्थियों के लिए बहुत बढ़िया है दिन। और स्वास्थ्य के मामले में खान पान पर ध्यान रखना है। कफ जन्य रोगों से आज परेशानी और सिरदर्द की शिकायत भी थोड़ी हो सकती है। लकी अंक आपके लिए आज पांच है और लकी कलर आपके लिए आज सफेद। गजेंद्र मोक्ष का पाठ या श्रवण प्रातःकाल ही अगर आप कर लें तो ये आपके लिए बहुत बढ़िया होगा। सिंह की अगर हम बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आज सप्तम में, गुरु के नक्षत्र में चंद्रमा गुरु के साथ युति बनाए हुए गज केसरी योग की दृष्टि आपकी राशि पर। सो आप यूं समझ लीजिए कि अपनी बुद्धिमत्ता से हर तरह की स्थिति को संभालते हुए, मौजूदा स्थिति को बदलते हुए अपने जीवन को सही दिशा में लेकर के आगे बढ़िए। बिगड़ी हुई स्थिति सुधर जाएगी। कोई बड़ा और पुराना मतभेद आज सुलझ सकता है। जैसा प्रारंभ में ही मैंने बताया, बुधवार, आज बुधवार का दिन गुरु के नक्षत्र में चंद्रमा, कैसे भी मतभेद हो, कैसी भी उलझन हो, जीवन साथी से हो, व्यापारिक पार्टनर से हो, प्रेमी से हो, किसी से भी हो, उसे सुलझाने का प्रयत्न करिए। यूं समझ लीजिए एक नई शुरुआत करनी है आपको। साझेदारी में अगर आप व्यापार करते हैं तो आपको फायदा मिलने वाला है और नौकरी पेशा है तो कार्यस्थल पर एक्स्ट्रा जिम्मेवारी आपको मिलने वाली है, तैयार रहिए। यात्रा आपके लिए शुभ रहने वाली है, यात्रा आप कर सकते हैं। यात्रा में मामूली परेशानी, यात्रा वाली परेशानी होगी, बाकी कहीं कोई परेशानी नहीं। कार्यस्थल पर हो सकता है कुछ ऐसे लोग जो षड्यंत्र आपके खिलाफ रचते हों, आपसे जलन की भावना रखते हों, हो सकता है वो आपके कार्य में विघ्न डालने का, अड़चन डालने का प्रयत्न करेंगे। हालांकि आपको तनाव नहीं उत्पन्न करना है, आपको शांत रहना है। जीत अंत में आप ही की होगी। बड़े खर्च से जरा बचिए और वाहन चलाते समय पूरी तरह से सावधानी बरतिए, क्योंकि वाहन चलाने में चोट चपेट की घटना घटित हो सकती है। जीवन साथी के साथ अनबन न हो, इस बात का विशेष ख्याल रखिए। और विद्यार्थियों के लिए बहुत बढ़िया रहने वाला है दिन। स्वास्थ्य की तो बात ही नहीं करनी, सब तरफ से ठीक है दिन। सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन बढ़िया है।
लकी अंक आपके लिए आज दो, लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है और निवेश आप करें। आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ प्रातः काल ही करिए, भुवन भास्कर की कृपा होगी, सब कुछ ठीक होगा। कन्या की बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज षष्ठ भाव में और ये चंद्रमा गुरु के साथ गुरु के नक्षत्र में सोच सकारात्मक बनानी होगी। जितना हो सके सकारात्मक बनाइए, तभी आप आज के दिन को कुछ हद तक ठीक कर सकते हैं। वाणी पर नियंत्रण रखिए। कोई उलझन है, कोई वाद विवाद है, दाम्पत्य जीवन में परेशानी चल रही, ससुराल पक्ष से परेशानी चल रही, तो आज बातचीत करके उसे ठीक करने का प्रयत्न करिए। किसी रिश्तेदार के साथ मतभेद या मनभेद की स्थिति बन गई है तो उसे बातचीत करके ठीक करने का प्रयत्न करिए। विश्वास आज हर जगह बनाए रखना है, प्रयास हर मामले में करना है, धैर्य रखेंगे तभी सफलता मिलेगी। अपनी क्षमताओं को पहचानिए और जीवन को और बेहतर करने के लिए प्रयत्नशील हो जाइए। अपनी राय से किसी को भी आप सहमत कर सकते हैं, आज तो अवश्य ही करेंगे। जो भी विचार आपके दिमाग में आ रहा है उस पर योजना बना करके कदम आगे बढ़ाइए। आपकी योजनाएं हर तरह से फलीभूत होने वाली हैं और हर कार्य बेहद सुचारू ढंग से चलने वाला है। लोहा इत्यादि के अगर आप व्यवसायी हैं, विशेष करके एक्सपोर्ट इत्यादि से संबंधित काम है, तो कुछ बड़ा कार्य होने वाला है, कोई बड़ी डील होने की संभावना बन रही है। योजनाबद्ध ढंग से काम करिए और लेन देन के मामले में पूरी तरह से सावधान रहिए। जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलेगा और जो लोग राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनके लिए भी समय बहुत बेहतर दिखाई पड़ रहा है। मामूली कुछ परिस्थितियां ऐसी बनेंगी जिसके चलते थोड़ी बेचैनी महसूस होगी। सामूहिक तौर पर कोई कार्य हो रहा हो तो ऐसे कार्य से जरा दूरी बना करके रखिएगा। तो वहीं संतान पक्ष से भी थोड़ी चिंता परेशानी आपको रहने वाली है। जीवन साथी का पूरा पूरा सहयोग मिलने वाला है। दाम्पत्य जीवन में खुशहाली और प्रेमियों के लिए अगर हम बात करें तो दिन सामान्य। विद्यार्थियों का आज मन पढ़ाई में लगना कठिन है, पढ़ाई में आज मन नहीं लगेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो कफ जन्य रोग, गले में दर्द की शिकायत आज आपको परेशान कर सकती है। लकी अंक आपके लिए आज चार है और लकी कलर स्काई ब्लू। प्रातःकाल ही आज जल में थोड़ा सा रोली डाल करके कुमकुम चंदन सूर्य भगवान को अर्घ्य दे दीजिएगा, इससे आपको लाभ मिलेगा। तुला की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आज पंचम में, ये पंचमस्थ चंद्रमा चिंतित कराएंगे संतान पक्ष से और विद्यार्थियों को भी शिक्षा के क्षेत्र में थोड़े व्यवधान, थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ेगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए ज़्यादा चिंता नहीं है। कार्यक्षेत्र में जिम्मेवारी अवश्य थोड़ी आपकी बढ़ेगी, लेकिन थोड़ी शांति और सोच समझ करके विचार करके कदम आगे बढ़ाइए, आपको सफलता मिलेगी। जैसे जैसे काम निपटते चले जाएंगे मन हल्का होगा, थोड़ी शांति मिलेगी, थोड़े तनाव मुक्त होंगे आप तो प्रसन्न भी रहेंगे।
कोई बहुत दिनों से रुका हुआ कार्य आज आपका बनने वाला है। कोई कागजी कार्य जो बहुत दिनों से नहीं बन पा रहा था वो कार्य बनता दिखाई पड़ रहा है। आज दिन भर आप व्यस्त रहेंगे, लेकिन अस्त व्यस्त मत रहिएगा। आज के दिन को व्यस्तता भरा बनाइए और पूरे दिन से लाभ उठाइए। तनाव होगा, थकान होगी, लेकिन शाम तक जब रिजल्ट मिल जाएगा तो सब कुछ ठीक होगा। कुछ नया करने की कोशिश कर रहे हैं तो पहले विचार करिए। मैं तो सलाह दूंगा कि जो पुराने कार्य हैं उन्हें ठीक करिए, तभी नया शुरू करिए। और व्यापारियों के लिए देखा जाए तो फायदा रहने वाला है, बस अपने खर्च पर आपको नियंत्रण बना करके रखना है। जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलेगा और प्यार के क्षेत्र में आज कुछ अलग ही होता दिखाई पड़ रहा है, नए अवसर मिलते दिखाई पड़ रहे हैं। विद्यार्थियों को थोड़ी परेशानी होगी, मैं बता चुका हूं, मन पढ़ाई में आज नहीं लगेगा। आज हनुमान जी की आराधना सभी को, तुला राशि के जातकों को करनी है और अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखना है। मौसमी बीमारी तनिक भी महसूस हो रही तो डॉक्टर से जाकर के मिल लीजिए। लकी अंक आपके लिए आज पाँच है और लकी कलर आपके लिए आज सिल्वर। निवेश आप ना करें। वृश्चिक की बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज चतुर्थ भाव में गज केसरी योग का निर्माण किए हुए, ये चंद्रमा देखा जाए तो गुरु के नक्षत्र में गुरु के साथ युति बनाए हुए आज के दिन को सकारात्मक बनाते दिखाई पड़ रहे हैं। जहां धन लाभ के योग हो रहे हैं, वहीं कार्यक्षेत्र में यूं समझ लीजिए कोई बड़ी उपलब्धि आपके नाम होने की प्रबल संभावना है। आमतौर पर देखा जाए तो आप बहुत जल्दी गुस्सा मान जाते हैं, आज तो जैसे कमाल ही होने वाला है। कोई कोशिश भी करे तब भी आपको गुस्सा नहीं आएगा। परिवार के मध्य भी अनबन या कोई ऐसा अनसुलझा मामला चला रहा था, उसे सुलझाने की आप कोशिश करेंगे और अंत में सुलझा भी लेंगे। व्यापारियों के लिए भी देखा जाए तो दिन बहुत बढ़िया है, उधार दिया हुआ पैसा वापस आ सकता है और यूं समझ लीजिए कि आज पूरा दिन आपके लिए बड़ा बेहतर खुशनुमा रहने वाला है। हो सकता है किसी पुराने मित्र से मुलाकात हो जाए, उसके रहन सहन ठाट बाट को देख करके आप थोड़े मोटिवेट भी हों और आपकी भी आगे बढ़ने की इच्छा होगी। प्रेम संबंध में मजबूती आएगी, जीवन साथी का पूरा पूरा सहयोग मिलने वाला है और विद्यार्थियों के लिए बढ़िया है दिन, मन पढ़ाई में लगेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में सब कुछ अच्छा है, सकारात्मक स्थिति, बल्कि कोई परेशानी थी तो स्वास्थ्य में राहत मिलने वाली, पुराने रोगों से मुक्ति मिलने वाली है। और आज प्रातःकाल ही मछलियों को दाना डाल दीजिएगा तो इससे आपको बेहद लाभ मिलेगा, मन और शांत रहेगा। लकी अंक आपके लिए आज नौ है और लकी कलर आपके लिए आज सफेद। धनु की बात कर लेते हैं। धनुराशि के जातकों के लिए आज का दिन नया नजरिया लेकर के आ रहा है। दिन बड़ा ही अनुकूल है। यूं समझ लीजिए कि आज वैज्ञानिक तरीके से जिन दिन को आप जिएंगे, लोग आपके अनुभव की तारीफ करेंगे। दिनचर्या में मामूली कुछ फेरबदल भी आप कर सकते हैं और ज्यादा अपने आप को व्यवस्थित करने वाले हैं आप। किसी पुराने दोस्त से मुलाकात होगी और मित्र की मदद से ही आपका कोई बड़ा कार्य होने वाला है। आज का दिन बहुत बढ़िया है, इसका लाभ उठाइए। प्रारंभ में ही मैंने बताया बुधवार का दिन और गुरु के नक्षत्र में चंद्रमा, जितने भी महत्वपूर्ण मामले हैं उनको सुलझाने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। बातचीत का मौका आपको मिलेगा और बातचीत से आप अपने सभी कार्य निपटा सकते हैं।
यूं समझ लीजिए कि किसी भी विषय में आज चिंता करने की आवश्यकता नहीं, बल्कि कोई मानसिक अशांति, तनाव की स्थिति है तो वहां राहत मिलेगी। थोड़ी भाग दौड़ जरूर है, परंतु आज जितना हो सके मेहनत करिए और आज के काम को आज ही निपटा लीजिए, बल्कि कल के भी जो काम है उन्हें आज ही करिए। आने वाले कल के लिए कुछ मत छोड़िए। आने वाले कल की स्थिति कल देखेंगे। जीवन साथी के साथ संबंध में अगर मतभेद, गलतफहमी उत्पन्न हो गई थी तो वो सुखमय करने के लिए आप उसमें सुधार लाइए। विद्यार्थियों के लिए समय थोड़ा नकारात्मक होगा, लेकिन परिणाम जब आप देखेंगे तो आपके लिए भी सकारात्मक। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो पिता की सेहत को लेकर के थोड़ी चिंता हो सकती है। आज मां भगवती लक्ष्मी के सम्मुख कपूर का दिया जला करके उनकी आरती करिए, इसी से आपका दिन बढ़िया होगा। लकी अंक आपके लिए आज तीन है और लकी कलर सिल्वर। निवेश आप कर सकते हैं। मकर की बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज द्वितीय भाव में, गुरु के नक्षत्र में गुरु के साथ युति बनाए हुए नौकरी और व्यापारिक व्यापारी दोनों के लिए कहूंगा, व्यापार से संबंधित टेंशन आज बनी रहेगी, लेकिन आप क्या करें, व्यवस्थित अंदाज में एकाग्रता के साथ काम करते चले जाइए। इससे ज्यादातर आपकी समस्याएं सुलझ जाएंगी। जो उलझने हैं वो सुलझ जाने वाली हैं। बातचीत से आपको हर समस्या का समाधान मिल जाएगा। कोई भी कदम उठाइए, सोच विचार करके ही उठाइए। कार्यक्षेत्र में अगर कहीं कोई विवाद की स्थिति है तो उसे सुलझाने का प्रयत्न करिए, निसंदेह आप सफल भी होंगे, इसका आपको फायदा मिलेगा। कार्यक्षेत्र में कुछ नए अवसर मिलते दिखाई पड़ रहे हैं। कठिन चुनौतियां जितनी भी रही हैं जीवन काल में, उन चुनौतियों को पार करके आप आगे सफल होने वाले हैं। मामूली कुछ मामलों में शारीरिक सुस्ती और बेचैनी आप महसूस करेंगे, बस खान पान पर ध्यान दीजिए तो ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। पैसों की स्थिति को लेकर के अगर चिंता है तो गंभीरता से उस पर ध्यान दीजिए। लापरवाह होने से आपको नुकसान होगा। सो मैं तो कहूंगा कि सुस्ती जरूर है, लेकिन अपने काम में लग जाइए, सब कुछ ठीक होगा। धन लाभ के दृष्टिकोण से दिन बढ़िया है। दाम्पत्य जीवन में भी सब कुछ सामान्य रहने वाला है। जीवन साथी के साथ संबंध अच्छा होगा, जीवन साथी से सहयोग मिलेगा। विद्यार्थियों के लिए बढ़िया रहने वाला है दिन, आसानी से सफलता मिलेगी। और स्वास्थ्य का आज विशेष रूप से आपको ख्याल रखना है, क्योंकि थोड़ा थकान, आलस्य आज ज्यादा रहने वाला है। गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ या श्रवण आज प्रातःकाल करिए, इससे लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए आज दो और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश मत करिए, करना जरूरी है तो जानकार की राय से। कुंभ की बात कर लेते हैं। कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि पर है। ये चंद्रमा गुरु के साथ युति बनाए हुए गुरु के नक्षत्र में किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से मुलाकात होते दिखाई पड़ रही है। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी दिन अनुकूल है। पदोन्नति के योग बनते दिखाई पड़ रहे हैं। बातचीत से कितना भी बड़ा कार्य क्यों ना हो, गंभीर कार्य क्यों ना हो, कार्य बनेगा। किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात होने वाली है जिससे आपको आगे बढ़ने का मार्ग मिलने वाला है। जिस व्यक्ति से मुलाकात करके आपके अंदर आत्मविश्वास आएगा, आत्मविश्वास से आप भर जाएंगे। परंतु ओवर कॉन्फिडेंस में आकर के कोई कार्य नहीं करना।
आज कार्यस्थल हो, घर हो, हर जगह आप नयापन ही महसूस करेंगे। परिवार का पूरा पूरा सहयोग और समर्थन मिलेगा। यात्रा आपके लिए लाभप्रद रहेगी। तो संतान की ओर से अगर चिंतित थे तो वो चिंता दूर हो जाएगी। छिटफुट मामलों को छोड़ दें तो कहीं कोई चिंता नहीं। सामान्य कुछ मामलों में थोड़ी झुंझलाहट, क्रोध होगा, लेकिन इससे कोई चिंता नहीं। दिन भर आपका मन काम में लगने वाला है। दिन थकाने वाला जरूर है, लेकिन सफलता देने वाला है। किसी भी प्रकार का वाद विवाद, कोई रुकावट, परेशानी सब दूर होने वाली है। और जीवन साथी से अगर अनबन चल रहा है तो उसे भी आप आज दूर करिए। किसी भी तरह के मद्यपान, ड्रिंकिंग, व्यसन से अगर आप जुड़े हुए हैं तो दूर रहने का प्रयत्न करिए। प्रेम संबंध के लिए दिन थोड़ा मिला जुला, थोड़ी परेशानी वाला, लेकिन बाद में सब ठीक हो जाएगा। और विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत से सफलता आपको मिलेगी, मेहनत से पीछे मत हटिए। तो मिला जुला करके कुंभ राशि के जातकों के लिए भी दिन ठीक ठाक है। स्वास्थ्य के मामले में पेट का ख्याल रख लीजिएगा, क्योंकि पेट से संबंधित परेशानी आज आपको हो सकती है। हनुमान जी के मंदिर में जाइए और हनुमान जी के सम्मुख तिल तेल का दिया जलाइए, इससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा, राहत रहेगी। लकी अंक आपके लिए आज सात है और लकी कलर आपके लिए आज पीला। निवेश भी आप कर सकते हैं। बात मीन राशि की कर लेते हैं। मीन राशि के जातकों के लिए गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज बारहवें भाव में है। ये चंद्रमा गुरु के साथ युति बनाए हुए गुरु के नक्षत्र में आय और व्यय की स्थिति को एक जैसा करने वाले हैं। हालांकि आपके काम सभी पूरे होंगे, फायदा मिलेगा। कार्यस्थल पर भी देखा जाए तो आज आपको सहयोग मिलने वाला है। उत्साह के साथ आगे बढ़ते चले जाइए। जरूरत पड़ने पर दोस्तों से आपको मदद मिलेगी। आय की स्थिति में सुधार लाने के लिए हो सके तो और भी प्रयत्न करिए, और भी किसी न किसी माध्यम से आप धन अर्जित कर सकते हैं। और भविष्य में क्या करना है, क्या नहीं करना, क्या करने से लाभ मिलेगा, इसकी योजना आज ही आपको बनानी है बनानी है। यूं समझ लीजिए, योजना बना करके काम करेंगे तो लाभ ही लाभ रहेगा। व्यापारियों को व्यापार से संबंधित नए मौके मिलने वाले हैं। व्यापार से संबंधित यात्रा करने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है, परंतु एक बात का ख्याल रखिएगा, कल्पना के आधार पर किसी भी मामले में किसी भी तरह की कोई टीका टिप्पणी मत करिएगा। कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई मसला है या किसी से वाद विवाद है, उसे सुलझाने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। एक और बात, कहीं भी आप दिक्कत महसूस करते हो तो आज सलाह लेने से पीछे मत हटिए। सलाह लेकर के कोई नया कार्य भी आप प्रारंभ कर सकते हैं, आपको सफलता मिलेगी। परिवार से जुड़ा अगर कोई मसला है जिसको लेकर के आप चिंतित हैं तो वो निपटने वाला है। नकारात्मक विचारधारा आज मन में कहीं से मत आने दीजिएगा। कुछ महत्वपूर्ण ऐसे भी मामले हैं जहां पर आज आपको फैसला लेने में कठिनाई महसूस होगी, परंतु एक मूल मंत्र याद रखिए, आज कोई भी कार्य अधूरा नहीं छोड़ना। जो कार्य हाथ में लिया है उसे पूरा करिए और जिस मामले में कठिनाई महसूस हो रही है वहां लोगों से राय मशवरा करिए। वैवाहिक जीवन ठीक है, संबंधों में अगर कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेना है तो आज ले सकते हैं। इस मामले में दिन बढ़िया है। जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा और विद्यार्थियों के लिए आलस्य से भरा है दिन। आज आपका मन भटकने वाला है, पढ़ाई में आज आपका मन नहीं लगेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी है। पेट से संबंधित बीमारियां आपको रह सकती हैं। खान पान का आपको विशेष रूप से ख्याल रखना है। लकी अंक आपके लिए आज चार और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। आज प्रातःकाल ही राम रक्षा स्तोत्र का पाठ या श्रवण आप करिएगा, इससे विशेष लाभ मिलेगा। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।